एकदम से खूब जोर से आवाज़ आ गई तो हम लोग घर से निकल, हम लोग देखे तो फिर चिल्लाना चीखना शुरू कर दिए। हम लोग फ़ोन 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 करके चिल्लाते रह गए। दरवाज़ा वगैरह लाक हो गया था उनका।
जी।
ऐसी कोई अभी तक घटना नहीं हुई थी, पर ये अचानक घटना हो गई है बेटा।
DEVENDRA NAGAR के सेक्टर वन में कल आगजनी की घटना हुई और दो लोग की मौत हो गई। आप देखिए कि मैं यहीं पर खड़ा हूँ, ये ऑटोमेशन आर्ट है। उसके दूसरे उसमें देखिए जहाँ पर एसी लगे हुए हैं, तीन एसी है। आ, उसी बताया जाता है कि ब्लास्ट हुआ है और जो अंदर में बैठे हुए थे संचालक और उनके एक सहकर्मी, उन दोनों लोगों की मौत हो गई। उसके बाद आप देखिए कि ये ये आ, सील कर दिया गया है, आ, जो वहाँ तक जाने के लिए जो सीढ़ी है उसे सील कर दिया गया है। और यहाँ पर जो आसपास के लोग हैं, पड़ोसी हैं, उनसे बातचीत करते हैं कि कल जो जब घटना हुई, क्या घटना थी, किस तरीके से आ, उन उनको ले जाया गया, तब क्या उनकी सांसें चल रही थी। दादी, कल की पूरी घटना क्या थी?
अब उतना तो मैं नहीं बता सकती हूँ, लेकिन हम लोग पड़ोसी होने के नाते एकदम से खूब ज़ोर से आवाज़ आ गई तो हम लोग घर से निकल के आ गए। मैं, मेरा परिवार भी निकल के आ गया। देखे तो यहाँ बहुत कांच बिखरे पड़े हुए थे बड़े बड़े टुकड़ों में।
हम्म।
ये स्कूटी थी लड़की की शायद, तो उसके ऊपर भी कांच वाच पड़े हुए थे।
जी जी
तो उसके बाद हम लोग देखे तो फिर चिल्लाना चीखना शुरू कर दिए हम लोगों ने कि कुछ हुआ है।
जी
फिर धुआं निकलने लगा, ऊपर से धुआं निकलने लग गया है, तो शायद अंदर कुछ आग भी लग गई थी, ऊपर से आग दिख रही थी, जल रही है करके, और नीचे पूरा धुआं धुआं।
जी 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 जी
उसके बाद पूरी शांति। फिर वो जो मालकिन है वो आ गई है और उस मालकिन ने अपना सबको फ़ोन लगाई। हम लोग फ़ोन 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 करके चिल्लाते रह गए, पुलिस को बुलाओ, एम्बुलेंस को बुलाओ करके।
जी
तब तक आ गए सब लोग आ गए।
जी
फिर दरवाज़ा वगैरह लाक हो गया था उनका, तो उन लोग निकल नहीं पाए।
जी
शायद उनका दम घुटने से हो गई या फिर किस वजह से हो गई, तो ये क्लियर नहीं हो पाया।
जी। इनका काम क्या था वैसे?
फिर रात को ना वैसे लाइटिंग का काम करते थे वो, एलडी क्या बोलते हैं, एलईडी लाइटिंग का काम था और चल रहा था।
लाइटिंग का काम एलईडी।
ऐसी कोई अभी तक घटना नहीं हुई थी, पर ये अचानक घटना हो गई है बेटा।
जी जी
बहुत दुखद है, हमको अच्छा नहीं लग रहा। पड़ोसी के कारण हम लोग तो कुछ कह ही नहीं सक रहे हैं।
जी जी जी।
और इससे आगे तो वो पुलिस आ गई,
अच्छा, जब जब ले जब पुलिस आई तब तक वो लोग क्या जीवित थे कि क्या थे कल?
गेट ही नहीं खुला।
हाँ, तो दम ही घुट गया था।
जब गेट नहीं खुला, गेट ही नहीं खुला तो हम कैसे यहाँ बाहर के लोग कैसे बता सकेंगे कि अंदर में क्या हुआ।
जी नहीं तो पुलिस आई, पुलिस आई तो, तो क्या गेट को तोड़े क्या फिर?
तभी हाँ, फिर गेट को तोड़ना पड़ा, लाक हो गया था, उसको तोड़े हैं।
हाँ
वो पुलिस वाले आए हैं, उन लोगों ने गेट वेट को तोड़ के अंदर गए और उन्होंने ही उनको फिर बाहर निकाले।
जी। ऐसा बताया जा रहा है कि उनका पूरा ऑफिस शायद सेंसर वाला है, ऑटोमेटिक है।
क्या चीज़?
उनका जो ऑफिस है वो इसीलिए लॉक हो गया था, ऑटोमेटिक लॉक, इसलिए गेट नहीं।
हाँ हाँ। अब वो किस वजह से हो गया है लाक, ये नहीं समझ आ गया।
जी
या उन लोगों ने कोशिश करे होंगे, या जब ये खिड़की निकल गए थे कांच वाच, तो उस समय तो वो लोग निकल सकते थे।
जी हम्म
इसका मतलब वो वहीं पर ही हो, हो गए होंगे खत्म, क्योंकि हवा तो आ जा रही थी, तो वो जल गए होंगे उस वजह से।
जी जी जी
और दम भी घुट गया होगा। तो यानी तुरंत ही हो गया समझो सब चीज़।
जो भी हो गया होगा। हाँ आप देखिए ये कल जब जैसे ये दादी बता रही है कि कांच जो है, ये कभी भी आप जो है कांच देख सकते हैं। ये देखिए छोटे छोटे कांच, हालांकि बहुत हटा दिया गया, बहुत कम दिखेंगे, लेकिन आप देखिए कि कुछ ऐसे कांच हैं यही, और कांच जो है कल टूट कर गिरा था। आप निश्चित रूप से पुलिस जो है मामले की जांच कर रही है, उसके बाद और स्पष्ट हो जाएगा कि दोनों की मौत जो है क्या एसी के ब्लास्ट होने से हुई या उससे पहले दम घुटने से हुई या और कोई अन्य कारण है। कैमरा मैन लखन के साथ सौरभ सिंह परिहार, आई ट्वेंटी फोर रायपुर।